आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों को अपने टेरेस गार्डनिंग की और ग्रो बैग्स में जो लगाई हुई शिमला मिर्च है, वो मैं आज जानकारी भी दूँगी, उसके बारे में किस टाइम लगाना चाहिए, कितने बार ये हमको फ्रूट देती हैं, चिलीज़ देती हैं और किस किस कलर में होती हैं। देखिए, मेरे पास तो तीन कलर की शिमला मिर्च है, रेड, ग्रीन और येलो, आप देख ही रहे हैं। मैं आपको तीनों को ही दिखाऊँगी और बहुत अच्छे से ग्रोथ भी कर रही, बहुत अच्छे से हमें शिमला मिर्च भी मिली कि अभी इसकी ग्रोथ और अच्छी होती कि दो महीने से इसको फर्टिलाइज़र अच्छे से नहीं मिला कि मैं बाहर गई हुई थी, लॉकडाउन में फंस गई थी, इसी वजह से मैं अपने प्लांट को अच्छे से वाटरिंग और या शिमला मिर्च में फर्टिलाइज़र जो हम लोगों को देते हैं, लिक्विड फर्टिलाइज़र जो देते हैं कि जो हम लोग इसमें स्प्रे करते हैं, वो रूटीन से नहीं इनको मिला। अब मैं आ गई हूँ तो मैं रूटीन से इनको अच्छे से फर्टिलाइज़र भी देती रहूँगी, इनका थोड़ा सा ख्याल भी रखती रहूँगी, तो ये और अच्छी ग्रोथ होगी। तो आप ये देख रहे हैं येलो शिमला मिर्च है मेरे पास और ये मेरे दो प्लांट्स है उसमें लगी हुई है। इनको लगाते मैंने ये खुद सीड से लगाए हैं, अपने घर में सीड्स मैं परचेस करके लेके आई थी और कब लाई हूँ, कैसे कैसे इसकी ख्याल रखूँ जिससे हमें और भी अच्छी शिमला मिर्च मिले। देखिए फूल देख रहे हैं ना चारों तरफ इतने ढेर सारे। तो मैंने ये ग्रो बैग्स में कैसे लगाया ये मैं आपको एक मेथड बता दूंगी, बहुत आसानी से आपको ये पता चल जाएगा। देखिए मैंने ग्रो बैग्स में लिख रखा, पहले से ही लिखा, काफ़ी आप लोग देख रहे हैं कलर छुटा हुआ दिख रहा है, ये सब मैंने काफ़ी दिन पहले से ग्रो बैग्स में लगा दिए। देखिए एक रेड शिमला मिर्च ये भी है और अभी थोड़ा सा छोटा प्लांट, थोड़ा सा ये लेट लगा तो इसमें फ्रूटिंग हो गई है और कितनी खूबसूरत लग रही है रेड शिमला मिर्च। और साइज़ भी बड़ा होगा कि जब हम, हम फर्टिलाइज़र देंगे, उनका अच्छा सा ख्याल रखेंगे तो बहुत अच्छे से हमें अच्छे से हमें फ्रूट देते हैं। कैसे सनलाइट होनी चाहिए ये भी बताऊंगी, जो मैं आपको पहले दिखा दे रही हूँ। तो सबसे पहले देखिए आपको मैं दिखाते दिखाते बताते भी चल रही हूँ कि मैंने इसके सीड देखिए एक जगह ये पेड़ मैंने लगे हुए रेड, ये रेड होने वाली है, ये भी देख रहे हैं ना इस तरह से। और ये देखिए ग्रीन मैंने तोड़ भी है, हार्वेस्ट भी कर चुकी हूँ। और ये देखिए, ये देखिए सब बढ़ रहे हैं ना। तो देखिए मैं इसे नर्सरी से या आपके पास बीज भंडार मिल रहा हो वहाँ से thirty five, thirty five rupees या फोर्टी रुपीज़ में सीड्स का पैकेट मिलता है। सिर्फ इसमें हमें कुछ सीड्स ही यूज करनी पड़ती है, सारी सीड्स हम रख सकते हैं और फिर नेक्स्ट टाइम। और देखिए ये भी मेरे अलग अलग से मिर्चें हैं, मैंने बहुत अच्छे से लगी हुई हैं, बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो आप इसके सीड किसी ट्रे में, जैसे सीड ट्रे में डायरेक्ट आप प्लांट को किसी बैग में लगाना चाह रहे हो तो उसमें मत रखिए। जो मैं एक तरीका बताऊंगी आपको, लगाएं जब भी लगाएं तो प्लांट को शिफ्ट करना ज़रूरी होता है। तो आप शेडिंग ट्रे हो आपके पास या आपके पास बगीचे में जगह एक जगह लगा दीजिए। फिर उसके बाद आप इसको उखाड़ के जब जब भी एक इंच या दो इंच, चार इंच या पाँच इंच तक के प्लांट बड़े हो जाएं, उसके बाद इनको रिपोर्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अच्छी इसकी फसल लेने के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छी हमें बहुत अच्छी इसकी ग्रोथ देखिए ग्रीन वाली है ये मेरे पास, अच्छे फर्टिलाइज़र देंगे, अच्छी सी जगह इसको देंगे तो बहुत अच्छे सर्वाइव करते हैं। सबसे पहले आप जो प्लांट के सीड्स बड़े हो जाएँ तो आप उनको शिफ्ट कर दीजिए दूसरी जगह में। दो तीन दिन जब तक बिल्कुल शट नहीं हो जाता ग्रो बैग्स में, या आपके पास कोई भी बड़ा बेकार पड़ा हुआ कंटेनर हो या गमला हो या किसी भी पाँच इंच के गमले से लेकर दस इंच के गमले में इसको लगा दीजिए। लगाने के बाद जब भी आप प्लांट लगा लें, लगाने के बाद अपने प्लांट को कम से कम एक हफ्ते के लिए शेड में रखिए कि हम पॉट में लगा रहे हैं या किसी जब ज़मीन में जब लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, तो उसमें आप रख सकते हैं, ये ज़रूर ख्याल रखिए। और देखिए इस तरह की पत्ती जब आपके मिले तो ज़रूर हटा दीजिए, इसलिए ये पूरे प्लांट में आपके प्लांट को ख़राब कर देगी, तो इसको ज़रूर रखिए। तो इस तरह से हटाने के बाद आप पूरे प्लांट में स्प्रे नीम ऑयल का करेंगे। नीम ऑयल का स्प्रे जब करेंगे तो ये कोई दिक्कत आपको फेस नहीं पड़नी। मैं थी नहीं यहाँ तो इसलिए मेरी एक ही लीव्स में हुई है, तो मैं इसको दूर हटा के फेंक दूंगी, फिर मैं इसमें नीम ऑयल का स्प्रे कर दूंगी, तो ये प्रॉब्लम फेस आपको नहीं पड़ेगी। कोई भी अपने प्लांट में कीटनाशक ये मत यूज कीजिए, जिससे हमारे प्लांट में और हमारी वेजिटेबल्स ख़राब हो जाती है। तो आप कोशिश ये करिए नीम ऑयल, जैसे कि एक लीटर पानी, उसमें दो स्पून नीम ऑयल, दो स्पून कोई भी डिटर्जेंट ऐड करके वही स्प्रे करते रहिए। अब मैं आपको बता देती हूँ मिट्टी हमें कैसे बनानी है। हम ग्रो बैग्स में लगाने, देखिए खूब अच्छी खाद देख रहे हैं, खूब अच्छी, आपको बार बार खाद देने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। अगर इतनी अच्छी मिट्टी नहीं होती तो दो महीने तक हमारा प्लांट इस तरह से सर्वाइव नहीं करता। तो देख रहे हैं मैंने ग्रो बैग से जब मिट्टी बनाई तो मैंने सबसे पहले जो नीचे के एरिया देख रहे हैं इस सब में सूखी पत्तियाँ, जैसे हमारे गार्डन की सूखी पत्तियाँ, लीव्स हैं, फ्लावर्स हैं, जो भी कुछ है आपके सूखे, तो इतना भर दीजिए। उसके बाद जो लेयर बनती है, सेकंड नंबर की जो लेयर आती है, वो आपके गार्डन की किचन की जो भी बेस्ट सब्जियाँ हैं कटी हुई सब भर दीजिए। और इतना एरिया जो दिखा रही हूँ मैं आपको, इतने में आपने जो गार्डन की मिट्टी बनाते हैं आप, जैसे फोर्टी परसेंट गार्डन मिट्टी हो जाएगी, ट्वेंटी परसेंट आपकी रिवर सैंड हो गई, थर्टी परसेंट कंपोस्ट खाद हो गई, ये मिक्स करके काउ डंक हो गई, ये मिक्स करके इतनी लगा दीजिए। ये आपका पूरा बैग बन गया, पूरा बैग तैयार हो गया। तो आप जब भी प्लांट की सीडलिंग आपने जो की है, अलग जो सीडलिंग की है, वो आप इस बैग में लगा सकते हैं और फिर वो पड़ने दीजिए, प्लांट कितनी अच्छे से आपके पड़ता है। अगर सर मैंने ये सीड्स जब लगाए थे तो मैंने इनको विंटर में लगा दिए थे, समझ लीजिए मैंने इनको नवंबर में इनकी सीडलिंग की थी, नवंबर दिसंबर में रेडी हो गए और जनवरी फरवरी में अच्छी सी ग्रोथ हो गई। तो इस तरह से आपको नवंबर में दिसंबर में ये हमेशा सालों साल आपको वेजिटेबल्स देते रहते हैं। तो आप इसे किसी सीज़न में जैसे सीड लगा सकते हैं। वैसे तो अभी आप लगाना चाहें अभी लगेंगे तो आगे आपको मिल जाएगा। और ये पॉली बैग की तरफ जैसे धूप में रखेंगे, खेतों में लगा रहे हैं तो इस हिसाब से एक सीज़न होता है, हम इसको नेट के नीचे रखते हैं। जैसे कि मैंने विंटर भी हुआ तो भी नेट के नीचे रहा है, उसको धूप मिलती रही अच्छी, और समर में भी नेट के नीचे हैं। नेट के नीचे रखने से जैसे छनकी धूप लगती रहती है इनको, तो ये सर्वाइव करते रहते हैं। तो जैसे ये प्लांट आप देख रहे हैं, ये नेट के नीचे ये भी है और इसकी कम ग्रोथ हुई है, इसलिए कम ग्रोथ हुई है कि इसको अच्छे से फर्टिलाइज़र नहीं मिला। तो धीरे से अभी जब फर्टिलाइज़र मिलेगा तो ये भी प्लांट तैयार हो जाएगा। देख रहे हैं ना आप, सब मेरे ग्रो बैग्स में लगे हुए हैं। तो ये तरीका है हम अपने शिमला मिर्च को लगाने का।
जो मैंने तरीका आपको बताया है, जो आपके पूछे हुए सवाल के जवाब में मैं मैं दे रही हूँ। और देखिए, जब भी आपके फ्रेंड्स हैं, सभी लोग मुझे पूछते हैं कि उनके प्लांट में फ्रूट आ रहे हैं, फूल आ रहे हैं बहुत अच्छे से, फ्रूट नहीं बन पा रहे हैं, फूल झड़ जाते हैं, हम ऐसी क्या गलती कर देते हैं जो हमारे प्लांट में फ्रूट्स नहीं बन रहे हैं, वेजिटेबल्स नहीं बन रहे हैं, जैसे शिमला मिर्च नहीं बन रही है। तो इसके लिए हमें अपने प्लांट का थोड़ा सा ख्याल रखना पड़ेगा। तो ख्याल क्या रखना पड़ेगा, तो लीफ के फर्टिलाइज़र मेरे वीडियो नंबर ट्वेंटी सिक्स पर आप जाके चेक कर सकते हैं। नीम खली, मस्टर्ड खली और भी चीज़ें मिला के मैं टी बनाती हूँ। वो टी मैं अपने प्लांटों को हर हफ्ते में एक बार देती हूँ या पंद्रह दिन में एक बार देती हूँ। केमिकल बिल्कुल यूज मत कीजिए। किचन वेस्ट खाद है उसको यूज कीजिए, काउडंग खाद है उसको यूज कीजिए। वो एक महीने में एक बार दो मुट्ठी या एक मुट्ठी दीजिए कि गर्मी आ गई तो एक मुट्ठी काफ़ी है, वो भी देना तो शाम के वक्त देना। देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा देती हूँ, ये देखिए ऐसे लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए। और इसके बाद आप अपने प्लांट में कोई केमिकल मत यूज कीजिए। केमिकल यूज करेंगे तो आपके प्लांट में जो भी चीज़ें हैं हम खाएंगे तो वो हमारे शरीर में जाएंगे। कोई केमिकल खाद भी मत यूज़ कीजिए, आप इस तरह रखिए। आगे आपके फूल झड़ रहे हैं तो आप पानी ज़्यादा दे रहे हैं, पानी कम दीजिए। पानी अगर कम देंगे अपने प्लांट में तो आपके प्लांट की फ्रूट्स कभी नहीं झड़ेंगे, फूल कभी नहीं झड़ेंगे। पानी ज़्यादा देने से फूल झड़ते हैं, लीव्स पीली हो जाती हैं। इसलिए रूटीन बनाइए कि जैसे कि मिट्टी ड्राई हो गई, आपकी मिट्टी जब प्लांट की ड्राई हो जाए तब आप पानी दीजिए, तो जिससे एकदम ताजगी याद आती है हमारे प्लांट में। जैसे हल्की सी मुरझाई लीव्स और उसमें पानी जब डालते हैं तो बहुत अच्छा खाद का काम करती हैं। तो इस बात का ज़रूर आप ख्याल रखिए अगर आपके प्लांट में इस तरह की दिक्कत फेस करने पर। अच्छी फ्रूटिंग के लिए लिक्विड फर्टिलाइज़र, नीम ऑयल, मस्टर्ड खली का जो लिक्विड टी बनाते हैं वो दीजिए, वो भी बेस्ट है हमारे प्लांट की फ्रूटिंग के लिए। और बहुत अच्छा सा ख्याल रखिए कि थोड़ा सा देखिए काफ़ी दिन की यह शिमला मिर्च लगी हुई है मेरी, तो कुछ हल्के से डिफेक्ट भी हो गई, दाग पड़ गए हैं। और भी देख रहे हैं आपको दिखाएंगे, वो बिल्कुल फ्रेश हैं, वो ये बहुत पहले की लगी हुई है। मैं आप काफ़ी दिन बाद आई हूँ तो मैंने इसको हार्वेस्ट आज किया है आपके लिए। तो इस तरह से हम अपने शिमला मिर्च को बहुत अच्छे से केयर कर सकते हैं। पानी का ख्याल रखते रहिए, फर्टिलाइज़र दीजिए, केमिकल फर्टिलाइज़र से बिल्कुल मत दीजिएगा और सनलाइट का ख्याल रखिए। तेज़ धूप अगर रखेंगे तो हमारी लीव्स इसकी जल जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे। वो जो मैंने आपको अगर किसी प्लांट में दिक्कत हो रही है तो नीम ऑयल स्प्रे करते रहिए। इन छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखते रहेंगे तो हमारे घर में, हम अपने खुद के घर में इन प्लांटों को लगा सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेश और बगैर केमिकल की चीज़ें हम हार्वेस्ट कर सकते हैं अपने घर में यूज करने के लिए। तो देख रहे हैं ना कितनी खूबसूरत है। बस सिर्फ सीड्स लेके आइए या मार्केट से लेके आ रहे वो डाल के लगा दीजिए, फिर देखिए कमाल कितने अच्छे से। इसके अकॉर्डिंग कोई जानकारी लेना चाहते हैं तो कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिए जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।